हलो और बॉर्णिंग एवरिवान माइसेल्फ आकिप सिद्धी की और आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास 12 का मैथमेटिक्स का चैप्टर दाट इस यूर इंटिग्रेशन तो चलिए स्टार्ट करते हैं इंटिग्रेशन देखें स्टूडेंट्स इंटिग्रेशन के बेसिक लेक इंटिग्रेशन पढ़ा हुआ है लेकिन आज हम लोग पढ़ेंगे आप सब्सक्राइब अगरेशन ओर सब्सक्राइब क्या होता है । हमने फॉर्मला पर रखा है एक्स दी पावर एंड एक्स तो हम लोग कहते हैं यह होता है एक्स की पावर एंड प्लस वन अपॉन अपने प्लस वन यहां पर प्लस सी लगा आए ते बोलते हैं कि एंड शुड नॉट इक्वल टू माइनस वन ठीक अब जैसे हमने सीखा था कि इंटिग्रेशन ओफ साइन ओफ एक्स डिएक्स आपने का वही है माइन इस कोशेक्स होता है फ्लस यहां इसका डिफरेंशियल डिसी प्रोकल में डाल दिए ते and this thing was applicable to all the technological functions and all the algebraic functions शर्त यह थी कि यहाँ पर X की पावर किती होने चाहिए maximum 1 होनी चाहिए ठीक इतना हमने पढ़ा था यह क्यों आया कि हमने यह चीज रटवा दी थी आपको अब इसका basic fundamental हम लोग पढ़ेंगे जैसे मैं कहूं कि आपके पास दिया है question में कि sign of 5X-13DX तो आप कहोगे सर यह minus cos of 5X-13 और यह one upon 5 हो जाएगा प्लस C लगा देंगे ठीक अब यह क्यों हो रहा कैसे हो रहा है इसको हम लोग समझेंगे T method से तो चलिए इस question को फिर से एक बार लिख लेते हैं और देखते हैं कि यह actual में हो क्या रहा है मैंने शुरू में ही बताया है कि integration क्या है एक दुसरे के reverse हैं जिसको हम लोग integration को इसी लिए हम लोग क्या कहते है anti of the derivative ठीक अच्छा अब देखिए सबसे पहला काम यह करना है कि जो चीज आपके लिए problem हो मतलब यहां पे अगर आपके पास x होता समझ गाई इसको हमने सबस्क्राइब इसी दिए इसको टी मैथट भी कहा जाता है इसको आप पी भी कह सकते हो जैडड भी कह सकते हो के भी कह सकते हो लेकिन है और यूस किया इता है वो टम है टी डाटी जलसेगे है नोट कर सकते हैं अब करना यह है कि इधर ड डिभाई डिटी करना है और इधर भी हमको कॉड डिभाई डिटी करना क्या करना है जो माना है उसी के रिसक्ट में डिफरेंशियेट करना है तो दी बाई डी ती इधर करेंगे है ठीक है यहां क्या आएगा डी बाई डी टी ऑफ फाइफ एक्स माइनस डी बाई डी टी of 13 और ये टी का डिफरेंशल कितना आएगा वन आएगा ठीक अब फाइब बाहर लेंगे तो यह आएगा डी एक्स अपॉन डी टी माइनस तो फाइब डी एक्स अपॉन डी टी इस इकल टू वन तो डी अब बराबर हो जाएगा वन वाइव डी टी उधर बेंदेजे यह बात समझ आई आप लोगों को कि यहां पर हमने क्या किया डी बाइडी टी ओफ फाइप अब दो फाइफ तो गॉंस्टन्ट बाहर वेटकर लिए एक्स हमारा कॉंस्टन नहीं है एक्स क्या है आपका वेरिय आप टी कर देंगे तो भाई ये तो चलो टी से सट्टिट्ट कर दिया अब डीएक्स की जगा क्या होना चाहिए तो हमने डीएक्स की वैलू निकाल दी किसका इंद में टीके इंद अब यह सारी वेर्यूस पुट करेंगे वाड़्यों थाइंग यह पुटिंग कि इन फॉ उफटी वन वाइफाइव हगे और इंटीडेशन ऑफ क्या करोगे साइनटी डिटी तो वन अपउन फाइफ देखें एक दिए सिंपल इंटेशन हो गया कि नियुगा साइनटी च्या होगा आपका माइनस कॉस्ट यह अब जो भी ती की वैलु रही हो इसको रख देंगे आप क्या आएगा ती की जगह क्या था फाइव एक्स माइनस अब प्लस सी लगा देंगे लास्ट में तो इसे आप लोग फिलाल नोट करें हाँ तो हम लोग अगला कॉश्चन करेंगे जैसे जैसे हमने कहा था एक फॉर्मला बताया और गाल था कि AX प्लस बीइल लिए और अप्लस लगाएं तो यहां क्या करते थे डिनोप्रम पर एते ऑफ मालें लेंगे और आप देखोट गैसे हैं जैसे मैं कहूं कि integration of 5x minus 2 hold to the power 20 dx integrate करना है तो नॉर्मल तरीका क्या होगा यहां पर बताओ 5x minus 2 hold to the power 20 plus 1 upon 20 plus 1 in one bracket और इसका जो differential है वो क्या होगा 5 यह कितना है गा 5x minus 2 hold to the power 20 और 5 into 21 ठीक है तो यह कितना आएगा 5x minus 2 की पावर 21 अपॉन फाइव 105 प्लस यह तो रटा हुआ तरीका हो गया अब इसको एक्चुली सब्टूशन मेथट से कैसे होता है यह समझ लिजे आप लोग जैसे मैं कहूं 5x minus 2 hold to the power 20 dx तो यह कैसे होगा जो चीज प्रॉब्लम क्रेट करें जहां पर आपको ऐसा लगा कि यहां पर एक्स होता है तो हमारा काम सब्सक्राइब तो यहां पर इसी चीज को पूरा हम लोग क्या माल लेंगे पुटिंग या पुट 5x minus 2 is equal to t not differentiating both side with respect to t अगर हम इसको यू मानते तो d by du करते माल लो 5x minus 2 को हमने यू माना तो हमें किस से differentiate करना था d by du से करना था या कह सकते हो दी बाइड यू लगाना था दो तरफ तो यह क्या है जरा बता हो d by dt of 5x minus d by dt of 2 यह कितना हो जाएगा answer इसका वन हो जाएगा ठीक है फाइब बाहल लेंगे यह बन जाएगा d x upon dt minus 0 is equal to 1 5 times dx upon dt is equal to 1 अब हमें क्या करना है 5 dx की वेलू क्या जाएगी 1 by 5 of dt अब क्या करेंगे सारी वेलू यहाँ पर सब्सक्राइब करेंगे मतलब कि देखो 5x minus 2 को हमने क्या माना है टी माना है टी की पावर 20 और dx की जाएगा क्या है 1 by 5 dt 1 by 5 of dt तो कितना आएगा 1 by 5 टी की पावर 20 dt अब यहाँ पे एकदम आसानी से formula लग जाएगा कितना आएगा टी की पावर 20 plus 1 upon 20 plus 1 यह 1 upon 5 इन्टू टी की पावर 21 upon 21 तो टी की पावर 21 upon 105 अटी की वेलू क्या माना था हमने 5x minus 2 that means कि 5x minus 2 hold to the power 21 upon 105 plus c तरीका थोड़ा लेंदी है लेकिन बड़े questions को solve करने में बहुत ज्यादा आसानी करेगा आप लोगों के लिए ठीक है अभी तो लग रहा होगा कि भाई यह ट्रिक्स ही बहतर थी लेकिन यह तरीका आपको और स्टांडर्ड लेवल आफ जो integration सब्सक्राइब में उनको सॉल्व करने में बहुत ज्यादा मजद करें जहां यह तरीका आपको काम नहीं करेंगा यह तरीका काम करता है यह तो यह तरीका नहीं काम करेंगा ठीक है इसे आप लोग नोट करें तो फिर हम लोग आगे बढ़त सब्सक्राइब करना है अब इसको देखते ही सबसे पहला सबार हमारे बढ़ में आएगा कि काश यहां पर एक सोटा तो इसको हम टाइटा करेंगे सोरी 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 सबस्क्राइब कर देते हैं कि यहां पर लोग करते हैं कॉस आफ थ्री एक्स ब्स तुए इसको देखते हैं सबसे पहला वाग में अगर यहां पर एक्स होता है तो हम लोग कॉस इतना साइन एक्स इंटिकल लिग देते हैं अब वही काव करना है जो चीज प्रॉब्लम क्रेट करें इसको क्या माल नहीं टो सब्सक्राइब लेगं इस दा एक्स के रिस्प्राइब करना तोर ती के रिस्प्रेट में है लेकिन चाट परेक्स अबलुए फिर एक्स करें दो दो डिगा दूं कि इस के साइड में के रिस्पेक में इपर उपनेशियेट करो तो इधर क्या है यह में एको इसकी इसको अटागी हो सब्सक्राइब देखो इसका असली यूज कहां पर है जैसे मैं कहूं नहीं दिखा हुआ है कि देखने में काफी खतरनाध लग रहा है लेकिन है बहुत आसर यहां से डिर्क्ली यह तब यह आपके मांके अगर करने का सब्सक्राइब यहां पर इस तरह को सब्सक्राइब करें यहां पर इस तरह कोश्चन जोंप्लेक्स आपके इंटेग्रेशन ने कहा है कि एक का डिफरेंशेल जरूर दिया हुआ कि एक का डिफरेंशेल जरूर दिया हुआ अगर आप इसको ती माने तां इंवर्स ऑफ एक्सक्राइब प्रीक्ण czy क्या माले क्या मतां है त्रिक क्या बैख एकस के डीफरेंशेट पर दिफ एक्सक्राइब इस प्रेस̃ड्व्ण्स औलो ट्यार मार управ क्या वे शrightॉन है आपके आएगा बंग, X के साइड़ने क्या रखाना है, Dx और T के साइड प्या राना है, Dt तो जब ने पूरे जी एक साइड चला गया है तो क्या रखाना है ये इस पूरे की रखान उन्हों बंड टी लिग देते हैं तो को इस पूरे की रखाना है, Dt आगया, अब e की पावर T आगया की नहीं आगया, बताओ अब e की पावर T आइडिरल क्या होता है, e की पावर T होता है, t की पावर लोटा आगया है तो प्या आगया है एक और देखा, जिसे मैं कहूं इंटिग्रेशन ऑफ और अडरूट में 1 प्लस X स्क्वार देख सकते हो, कि यहां पे एक डिफरेंशल यहां रखा होता है तो हम लोग क्या करेंगे, जो रूट के अंदर है, यह एक प्रेफरेंस है, इसको चाहों तो simply T मालो लेकिन प्रेफरेंस यह कहा जाता है, और तकि आगे हम तो ढूट के अंदर है तो इसको T स्कॉार मालो है, क्या मालो? ताकि वह रूट से आजाद हो जाए और फ्रक्शन पावर कम से कम रहे है, यह तकि आपको question को deal करने में आसानी है तो अगर आप इसको T² इदर को तरीका क्या है? इदर इसके रिस्क्रिक में इदर T में इदर कितना है? 2X और इदर कितना है? 2T इदर क्या रहा होगा? Dx इदर क्या रहा होगा? बोलोगे, जो हम लोग डिफ्रेंशियेट करते हैं वो बिसक्रिए Dx को Dt के टब में लाना चाहा है इसका रहा होगा T के टब में खर, तो जिखुर 2X इंटू Dx की जगा क्या शुक्ते होगा? 2T Dt अब यह क्या होगा? अंदर रूट में 1 plus x क्या होगा? रहा रूट से अजाद होगा T into 2T आएगा? का रहा रहा? 2T2 component dt हीगा स्थार रूट कальная t2 को रहा हो दो 2T2 ने में लान access क्या होगा locks अपुर क्या में crying का रहा होगा? ट्य लेका होगा का रूट में सभी अगा यह प्रावर पावर अप्रस्टिके आपके अप्रिफिकाशन कोगते हैं यह जल्दी से अप्लोग करें